बिस्मिल्ला रह्मान रहीम अस्सलाम अलेकुम आपके साथ हाजिर है सना कैसा है कैसे हैं आप लोग उमीद है आप सब खरियत से होंगे आज मैं आपको मघज मसाला या भेजा मसाला बनाना सिखा रही हूँ इसके लिए मैंने एक भेजा लिया है गाए का है और इसको मैंने पहले गरम पानी में डाल दिया था इसकी वेंस को अच्छी तरह क्लीन करना पड़ता है वो कर दिया था और उसमें बाकी जो जो मसाले चाहिए मैंने एक टीमाटर लिया है एक प्याज लिया है उसे भी स्लाइ पिषावा गड़ा मसाले लेशन एक पन खाने का चमचा नमक एक चाय काश लाल मिर्चे एक चाय का चमचा हलदी आधा चाय में धनिया आधा चाह का चमचा अब इसे बनाते हैं, मैंने पैन में तक्रीबान हाफ कप ओई लिया है, इसमें मैं प्यास आइट करूंगी, हम प्यास को गोल्डन ब्राउन करेंगे, अच्छी तरह प्यास को फ्राइ करने के बाद, हम इसमें बाकी मसाले भी आइट कर देंगे, देखें गोल्डन होना शुर अब हम इसमें पीसी भी मिर्चे एट करेंगे, हल्दी, घन्या पॉडर, गरमसारा पॉडर, अच्छी तरह, सारे मसारे को हम इसमें मिक्स करेंगे, और फिर टिमाटर रेट कर देंगे, अब इसमें हम चौप किये हुए, अच्छी तरह, भूनने के बाद टिमाटरों को हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, तकरीबन 2-3 खाने के चम्चे, और इसको कवर करके रख देंगे, जितने में टिमाटर सॉफ्ट होंगे, मसाला भून जाएगा, फिर हम इसमें भेजा डाल देंगे, पांच से साथ मिनट में देखें, मसाला रेडी हो चुका है, अच्छी तरह भून गया था, तिमाटर भी साब मैश हो गए इसमें, अब हम इसमें भेजा एट कर देंगे, यह बहुत जल्दी रेडी हो जाता है, इसको बहुत देर तक पकानी के दरुवत नहीं है, और इसका टेस्ट बिल्कुल ऐसे ही होता है, जैसे हम एग बनाते हैं, अंडो का हारेज बनाते हैं, आलू अंडो का, अब हम इसे कवर करके, 10-15 मिनट के लिए रखते हैं, यह अब आएं कि आपको यह कैसा लगा, अमीद है यह रेसिपी आपको पसंद आई होगी, हमने इसमें हरादन्या और हरी मिर्चे एड़ कर दी हैं, और आप इसको डिश आउट करेंगे, दो से तीम मिनट इसको हरी मिर्चो और हरी मिर्चो के साथ शादे कर लेते हैं, और फिर इस चैनल को लाइक, सबस्क्राइब और शेयर करें, मिलते हैं नेक्स असीपी के साथ, अल्ला आफिस